हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आसियान। आसियान, देखिए आसियान शब्द का पूरा फॉर्म आपको पता होना चाहिए। आसियान क्या होता है? Association of South East Asian Nation, ठीक है, Association of South East Asian Nation, ठीक है गाइस। इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में बोलते हैं दक्षिण पूर्वी एशियाई संगठन, ठीक है, यानी दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन हिंदी में इसका नाम है। इसकी स्थापना कब हुई थी ये अच्छे से याद होना चाहिए, 1967 में हुई थी। में पांच देशों ने बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर कर आसियान की स्थापना की, यानी 1967 में इसकी स्थापना हुई थी, जो कि किसने की थी? पांच देशों ने की थी। और क्या साइन किया था? बैंकॉक घोषणा हस्ताक्षर साइन करके आसियान की स्थापना की थी, ठीक है गाइस। अब आसियान के संस्थापक देश अच्छे से नाम याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand, ठीक है। पांच देश कौन कौन से थे? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. बाद में इसमें और भी देश शामिल हो गए, जैसे Brunei Darussalam, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia भी आसियान में शामिल हुए और इनकी सदस्य संख्या दस हो गई। यानी पहले कितनी थी? स्टार्टिंग में पाँच थी और अब कितनी हो गई? दस हो गई। पहले कौन कौन से देश थे? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. और अब कौन कौन से हो गए? Brunei Darussalam, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia, ये सब भी इसमें शामिल हो गए। अब देखिए नेक्स्ट, आसियान के प्रतीक चिन्ह में धान की दस बालियां दक्षिण पूर्व एशिया के दस देशों को इंगित करती हैं। यानी इसका जो प्रतीक चिन्ह है इसमें क्या है? धान की दस बालियां हैं जो कि दस देशों को इंगित करती हैं। ये मित्रता और एकता के धागे से बंधे हुए हैं। वृत्त आसियान का एकता का प्रतीक है और इसके अंदर एक वृत्त भी है जो आसियान की एकता का प्रतीक है। अब देखिए आसियान के मुख्य उद्देश्य बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, कौन-कौन से होते हैं। आर्थिक विकास को तेज करना, सांस्कृतिक विकास को हासिल करना और कानून के शासन और संयुक्त राष्ट्र संघ के नियमों का पालन करके शांति और स्थायित्व स्थापित करना। यानी क्या क्या करना है? आर्थिक विकास यानी धन से संबंधित विकास, सांस्कृतिक विकास यानी संस्कृति से रिलेटेड विकास, और देश में नियमों का पालन करके शांति को स्थापित करना है और स्थायित्व, स्थायित्व यानी स्टेबिलिटी। अब देखिए आसियान की शैली कैसी है? अनौपचारिक है, टकराव रहित है, सहयोगात्मक है, यानी सहयोग है इसमें, ठीक है, टकराव नहीं है और क्या है? अनौपचारिक है। अब देखिए आसियान के प्रमुख स्तंभ कौन कौन से हैं? सुरक्षा समुदाय, आर्थिक समुदाय, सांस्कृतिक समुदाय, ये तीन हैं इसमें, ठीक है, अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब देखिए आसियान सुरक्षा समुदाय क्षेत्रीय विवादों को सैनिक टकराव तक ना ले जाने की सहमति पर आधारित है, यानी जितने भी क्षेत्रीय विवाद हैं उसे सैनिक टकराव तक ना लेके जाया जा सके।
मतलब सेना वगैरह में ना इन्वॉल्व हो। आसियान आर्थिक समुदाय का उद्देश्य आसियान देशों को साझा बाजार और उत्पादन आधार तैयार करना है। यानी वो सब लोग आपस में बाजार मतलब मार्केटिंग कर सकें, जिससे क्या होगा, सामाजिक और आर्थिक विकास होगा। और इसका उद्देश्य एक और है कि जितने भी देशों के बीच टकराव होते हैं उन्हें बातचीत करके सुलझाया जा सके और सहयोग से सुलझाया जा सके। ठीक है गाइस, हम नेक्स्ट है कि आसियान का विजन दस्तावेज 2020, इसमें क्या था, आसियान तेजी से बढ़ता हुआ एक महत्वपूर्ण क्षेत्रीय संगठन था। इसके विजन दस्तावेज 2020 में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में आसियान की एक बहुमुखी भूमिका को प्रमुखता दी गई। आसियान द्वारा अभी टकराव की जगह बातचीत को बढ़ावा देने की नीति निकाली गई। मतलब ये है कि टकराव हटाकर, टकराव की बातें ना करके बातचीत से चीज़ों को सुलझाया जा सके, ये किया गया इसमें, ठीक है। और आसियान विजन दो दो हज़ार बीस की मुख्य विशेषता क्या क्या थी, मतलब इसे एक बहुमुखी भूमिका प्रदान की गई। आसियान द्वारा टकराव बातचीत द्वारा समस्याओं को सुलझाया गया और इस नीति से आसियान ने कंबोडिया के टकराव एवं पूर्वी तिमोर के संकट को भी संभाला है। यानी कंबोडिया में टकराव था उसे संभाल लिया और तिमोर के संकट, ये दूसरी जगह का संकट था, उसे भी संभाल लिया। आसियान की असली ताकत अपने सदस्यों की सहभागी सदस्य, बाकी गैर क्षेत्रीय संगठनों के बीच निरंतर संवाद और परामर्श की नीति है। यानी कि बातचीत से चीज़ों को सुलझाया जा सके। ओके गाइस, हेलो गाइस, अब हम स्टार्ट करेंगे आसियान और भारत के बीच क्या क्या संबंध है। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत ने पूर्व की ओर देखो नीति अपनाई है। भारत ने आसियान के दो सदस्यों देशों सिंगापुर और थाईलैंड के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया। यानी भारत ने आसियान के दो सदस्य कौन-कौन से थे, सिंगापुर और थाईलैंड के साथ मुक्त व्यापार किया, यानी फ्री ट्रेड किया। ठीक है, 2009 में भारत ने आसियान के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया जो 1 जनवरी 2010 को लागू हुआ। ये लागू कब हुआ था? 1 जनवरी 2010 को लागू हुआ था। और हाल ही में प्रधानमंत्री ने आसियान देशों की यात्रा की तथा विभिन्न क्षेत्रों सहयोग को बढ़ाने पर समझौते पर हस्ताक्षर किए। पूर्व की ओर देखो नीति के स्थान पर पूर्वोत्तर कार्य नीति की संकल्पना प्रस्तुत की। इसी के अंतर्गत 2018 के गणतंत्र दिवस समारोह में आसियान देशों के राष्ट्र अध्यक्षों को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया। यानी क्या हुआ कि हमारे देश के प्रधानमंत्री भी वहाँ जा रहे हैं देखने के लिए, सहयोग की भावना बढ़ाने के लिए समझौते कर रहे हैं और उन्हें भी यहाँ पे बुलाया जा रहा है, उन देश के राष्ट्र अध्यक्षों को भी यहाँ पे बुलाया जा रहा है। ठीक है, 2018 में सिंगापुर में हुए तैंतीसवें आसियान शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाग लिया था। 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैंकॉक में आयोजित आसियान शिखर सम्मेलन में भाग लिया था और सत्रहवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन 12 नवंबर 2020 को वर्चुअल आयोजित किया गया था। मतलब इन सब में नरेंद्र मोदी जी ने भाग लिया था। ओके गाइस, ये हमारा आसियान इसी के साथ होता है कंप्लीट। ठीक है गाइस, हेलो गाइस, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं BRICS. It's very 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 important BRICS, ठीक है। अब देखिए ब्रिक्स में क्या है। ब्रिक्स क्या होता है? पांच देशों का समूह होता है जो विश्व की अग्रणी उभरती अर्थव्यवस्था के लिए प्रयोग किया जाता है। ब्रिक्स की स्थापना 2006 में रूस में हुई थी, यानी ब्रिक्स कितने देशों का समूह है? पांच देशों का। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2006 में। और 2009 में अपनी प्रथम बैठक में दक्षिण अफ्रीका के साथ समावेश के बाद ब्रिक्स में परिवर्तित हो गया। ब्रिक पहले एक ब्रिक था और अब किसमें परिवर्तित हो गया? ब्रिक्स में। यानी पहले ब्रिक्स में कौन कौन से देश थे? ब्राजील, रूस, भारत, चीन। और अब इसमें एक और नया देश शामिल हो गया, दक्षिण अफ्रीका भी शामिल हो गया, ठीक है गाइस। अच्छे से याद कर लीजिएगा, B for Brazil, Russia, I for India, C for China, S for South Africa. BRICS की स्थापना के उद्देश्य क्या क्या थे? प्रत्येक राष्ट्र की आंतरिक नीति और पारस्परिक समानता समानता में अहस्तक्षेप के अतिरिक्त इसके सदस्य देशों के मध्य सहयोग और पारस्परिक आर्थिक लाभ का वितरण करना, यानी आपस में सहयोग स्थापित करना और आर्थिक लाभ, ये दोनों का, ये दोनों होने चाहिए। इसके अलावा वही अंतर्राष्ट्रीय स्थिरता बनाए रखना, आर्थिक विकास, ठीक है, बहुध्रुवीय दुनिया का एकजुट केंद्र बनने में महत्वपूर्ण, यानी एकजुट, एक साथ मिलके काम करना। ये जितने भी संगठन होते हैं ना, इनके एक जैसे ही उद्देश्य होते हैं, जैसे आर्थिक लाभ हो गया, सामाजिक लाभ हो गया, मतलब सांस्कृतिक विकास हो गया, आर्थिक विकास हो गया। इसके अलावा एकजुटता, एकता कायम करना सबके बीच, कोई भी प्रॉब्लम्स हैं उन्हें मतलब बातचीत से सॉल्व करना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ब्रिक्स के सम्मेलन, ग्यारहवां सम्मेलन 2019 में ब्राज़ील में हुआ, जिसकी अध्यक्षता ब्राज़ील के राष्ट्रपति जायर बोल्सनारो ने की थी। और बारहवां सम्मेलन 2020 रूस में हुआ और रूस ब्रिक्स का मेज़बान अध्यक्ष था। तेरहवां सम्मेलन वार्षिक शिखर सम्मेलन 9 सितंबर 2021 को वर्चुअल माध्यम से आयोजित किया गया, जिसकी अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की। यानी तेरहवां इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने ही इसकी अध्यक्षता की थी। इस सम्मेलन का विदेश विषय भी आपको याद रखना है, निरंतरता, समेकन, आम सहमति हेतु ब्रिक्स के बीच सहयोगता सहयोग था, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है काउंटर टेररिज्म एक्शन प्लान, आतंकवाद को रोकने के लिए ये बनाया गया है, ठीक है गाइस। और इसके अलावा किस पर चर्चा हुई? वैश्विक क्षेत्रीय सुरक्षा मसलों पर चर्चा हुई और पर्यावरण को संरक्षित, यानी पर्यावरण की सुरक्षा के लिए भी जो मसले होते हैं उस पर भी चर्चा की गई। ओके गाइस, इसी के साथ हमारा ब्रिक्स भी होता है खत्म।